नमस्कार फ्रेंड स्वागाते आप सभी का सॉलसम इदरी सब यूटूब चैनल में फ्रेंड इस वीडियो में एक्टिव एंड पैसी बोई से एक प्रेटे सेट लिया है इस प्रेटे सेट में 30 कोशन कंप्लीट करेंगे बिल्कुल बेसिक से अगर आपने कभी इससे पहले एक्टिव एंड पैसी बोईस अगर नहीं सीखा है तो आपको इस वीडियो में पूरा आपको बेसिक से बताओंगा और आप लोग अगर इसको जानते हैं पहले से तो आप इस वीडियो को एंजॉय करिए और आप लोग इसको जरूब बता है कि आप लोग ने 30 में से कितना स्कोर किया है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं इसका जो PDF है आपको टेलेग्राम के चैनल पर मिल जाएगा एक दो दिन बाद तो टेलेग्राम का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो आप सभी लोग जो है टेलेग्राम को जोइन कर लीजिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहला जो कुश्चन है आशीश अनुराग makes a noise तो इसमें आपको याद रखना है मैं आपको केवल एक रूल बताऊंगा जैसे यह लिखा है active voice तो active voice में आपको याद रखना है जो यह object होता है जब हम passive voice बनाएंगे जब हम passive voice बनाएंगे तो इसमें जो object है उसको हम subject लिखेंगे और प्लस अगर sentence present indefinite में दिया है तो इसको किसमें बदलेंगे present continuous में तो यह आप याद रखें और बर्ब की हमेशा third form आएगी passive voice में यह चीज़ आप याद रखें और प्लस जो subject होगा यह जो active voice में जो subject होगा उसको by by plus जो भी subject होगा वो लिख देंगे तो हमारा जो है passive voice तयार हो जाएगा तो इसमें जो लिखा है आशीश अनुराग makes a noise तो मैंने अभी आपको क्या बताया तो यहाँ पर जो object है उसको हम subject बनाएंगे तो यहाँ पर आ नॉइज प्लस जो यह sentence दिया है यह दिया है present indefinite में तो इसको बदलें किसमें present continuous में present continuous की जो बर्व होती है यह होती है is mr तो यहाँ पर a noise के साथ जो आएगा यह is आएगा तो हमारा A option गलत हो गया और B option भी गलत हो गया तो हमें बस चेक करना है Is किस option में आ रहा है तो A noise जो है singular है इस बज़े से यहां पर Is आया है और बर्ब की हमेसे आपको मैंने बताया third form आएगी पैसी बोईस में तो यहां पर make जो है make का third form होता है make का third form जो होता है यह होता है made ना की making तो यहां पर जो इसका right option जो हो जाएगा option D हो जाएगा noise is made by आशीश अनुराग तो मैंने by प्लस आशीश अनुराग तो इसका जो है D option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 2 जो है children like suits तो यहां पर जो है इसमें object जो है suits है तो यहां पर suits से इसकी शूरुआत होगी तो suits किस-किस option में दिया है तो इसमें A में दिया है और D में दिया है और C में दिया है तो B option हमारा तो पहले ही गलत हो गया है यह जो tENSE है इस sentence का जो active voice का जो tENSE है कौन सा है तो यह है present indefinite present indefinite में जो बर्व होती है यह s या is लगाते हैं अगर subject singular है तो subject यहां plural है इसलिए यहां पे जो है s या is नहीं आया है इसलिए sentence जो है present indefinite में है तो present indefinite को किसमें बदलते है present continuous में तो present continuous की जो बर्व होती है तो यहाँ पे suits जो है यह plural है इसके साथ जो है आर आएगा ना कि is आएगा ना कि वर आएगा तो इसका जो है C option इसका correct हो जाएगा suits are like का third form हमेशा आप ऐसी boys में लिखेंगे why children तो इसका जो है C option correct हो जाएगा अगला जो question कुछ नमा third जो है they are not picking the flowers तो यहाँ पे जो है इसका subject क्या है the flowers तो यहाँ पे the flowers से शुरुआत होगी इसकी और यह जो tense दिया है यह दिया है present continuous प्रिजेंट continuous को आप किसमें बदलेंगे तो present continuous को आप बदलेंगे किसमें present continuous तो रहे गाई और plus आप being जोड देंगे यह आप याद रखें केबल इतना add हो जाएगा present continuous में अगर दिया है जैसे इस जैमार आया है यहाँ पे active voice में तो आपको passive voice जब बदलें तो उसमें being plus add कर दें और बर्व की third form तो हमेशा आपको लगानी ही है यहाँ पे जो हो जाएगा the flowers इसकी शुरुआत होगी तो the flowers तीनों option में दिया है तो हम d option अभी check नहीं करेंगे तो the flowers यहाँ पे जो दिया है बर्व दिया है are not और यहाँ पे जो है flowers जो है plural है तो यहाँ पे आर नॉट होगा ना की were not और ना की is not तो इसका जो है a option हमारा correct ह जाएगा तो the flowers are not being picked by them तो यहाँ पर जो देखा जो है objective के साफ लेखेंगे तो by them तो यहाँ पर जो है मैंने आपको क्या बताया are not being केवल आपको being add करना है जब आपको active voice में जो sentence दिया है यह present continuous का दिया है तो अगला जो question है question number four जो है the students are watching the match तो इसमें आपको जो है यह जो दिया है यह भी present confidence का है तो इसमें भी आपको being add करना है केवल और बर्ब की हमेंसे third form तो लगानी ही है तो यहाँ पर जो हो जाएगा the match हो जाएगा the match is being watched the student कि this option में दिया है यह तो दा मैच यहाँ है cable a option में दिया है the match is being watched by the students तो इसका जो है the option correct हो जाएगा बाकी सारे option जो है गल्रत हो जाएगे क्योंकि the match के साथ जो है is आएगा ना की आर ना की वर या बोज तो इसका जो है D option correct हो जाएगा अगला जो कुछ नहीं कुछ नमर 5 जो है तो यहाँ पे जो है दा प्लेट्स इसका subject होगा और जो tense दिया है यह दिया है present perfect तो present perfect को किसे में बदलेंगे आप तो present perfect को आप बदलेंगे present perfect continuous में तो present perfect continuous की जो बदलेंगे यह होती है यह होती है has been और have been तो यहाँ पे जो दिया है has दिया है तो the plates की according जो है यहाँ पे have आना चाहिए ना की had तो यहाँ पे had तो आई ही नहीं सकता है और the plate जो है यह plural है तो यहाँ पे जो है singular verb नहीं आ सकती है तो यहाँ पे जो है have been आपको लगाना है तो यहाँ पे जो है हमें दो option बस चेक करना है तो the plates the plates have been तो have been यहाँ पे भी दिया है और बर्ब की हमें से आपको third form लगानी है ना कि ing form तो इसका जो है यह d option इसका correct हो जाएगा अगला जो question है question number six जो है तेंदुलकर has thrown the balls तो यहाँ पे जो है the balls इसका subject है तो the balls से यहाँ से शुरुवात होगी तो पहला option तो हमारा गलत हो गया है तो हमें the ball से तीन sentence मिल रहे हैं तो यहाँ पे हैस गी तो यहाँ पे टा बॉल्स जो है यह plural है तो यहाँ पे जो बर्व आएगी यह भी plural आएगी head तो यहाँ पे आई नहीं सकता है और यहाँ पे आपको check करना है और यहाँ पे the balls के coding has नहीं आ सकता है क्योंकि the balls जो है plural है तो इसलिए यहाँ पे जो है have been वाला answer हमारा correct हो जाएगा the balls have been thrown by tendulkar तो option जो इसका be option इसका correct हो जाएगा आगला जो question है the made dog bit the beggar तो इसमें sentence जो दिया है यह दिया है past indefinite में तो past indefinite में जो बर्व की बर्व की कौन सी form चलती है तो बर्व की हमें इसा जो है second form चलती है अगर sentence negative नहीं है तो अगर sentence negative है तो did plus बर्व की first form तो यह आप याद रखें तो यहाँ पर जो sentence दिया है यह दिया है क्या ? यह sentence जो है past indefinite का है past indefinite के sentence को आप किसमें बदलेंगे past continue Najfour में past continue की जो बर्व होती है यह उती है balls और were अगर आप sentence का सैंटेंस जो का subject जो है यह सिंगूलर है तो बहुर आएगा अगर प्लूरल है तो वर आएगा तो यह आप याद रखें पर डगार की कोडिंस आपको आपको यु庄फ फुरॉप करनी है सेंटेंस की पैसी बाइस में तो बवर प्टार एगा ना की वर यहां पर दो गलत हो गए है, तो cable हमें आप दो option check करना है, तो the beggar was being याँ पे being दिया है तो याँ पे being नहीं आ सकता है, being क्यों नहीं आ सकता है, अगर sentence हमारा past continuous में होता, तो being लगाना सही था, लेकिन sentence हमारा जो है present, जो है past indefinite में है, past indefinite में है sentence हमारा इसलिए यहां पर भींग नहीं आएगा तो यहां पर हमारा यह option भी गलत हो जाएगा तो इसका जो है c option correct हो जाएगा दा बेगर बॉज विटिन वाईदा मेट डॉग तो यहां पर जो है बिट का जो थर्ड फर्म होता है बिट का सेकंड फर्म बिटी ही रहता है और थर्ड फर्म जो है यह बिटिन हो जाता है तो इसका जो है c option correct हो जाएगा अगला जो question है question 8 जो है the police did not catch the thief तो यहां पर जो है बॉज नॉट इसका correct हो जाएगा यहां पर being तो आही नहीं सकता है क्योंकि यह sentence जो दिया है प्रिजेंट सोरी पास्ट indefinite में दिया है यह वाला sentence इसको बतलेंगे आप पास्ट continuous में तो पास्ट continuous में बॉज और बढ़ चलता है तो यहां पर वोज और वर चेक करेंगे तो इसका जो है बी option correct हो जाएगा तो बी option is correct अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक इंड से रुकिया करें अगला जो कुछन है कुछ नमा नहीं जो है दा गाड़नर बॉज वर्टरिंग दा प्लांट तो यहां पर दा प्लांट से इसकी शुरुआत कर देंगे और जो है subject के according आपको जो है वर्टर लगानी है तो यहां पर दा प्लांट से इसकी शुरुआत होगी तो दा प्लांट किसकी option में दिया है तो सारे option में दिया है दा प्लांट तो दा प्लांट के according यहां पर बॉज नहीं आ सकता है तो यहां पर जो आएगा यह व बोटर्ड होना चाहिए क्योंकि बर्व की आमेंसे आपको फ़र्ड लगानी है यहां पर बोटर्ड इसका जो है डि ओप्सन में करेक्ट हो जाएगा आगला जो कुछन कुछ नम्बर टैन जो है दाचिल्डरिंड वर मेकिंग अ मौइस तो यहां पर इसकी सुरुवात होगी और sentence जो दिया है ये दिया है past continuous में तो इसको आप बदलेंगे जब तो past continuous plus being एड़ कर देंगे being आप एड़ कर देंगे केवल तो हमारा sentence तयार हो जाएगा और बर्ब की हमेशा third form पेसी बोईस में लगानी है तो ये आप याद रखें तो a noise से शुरुगात इसकी होनी है और plus a गलत हो जाएगा तो यहाँ पर जो है केवल बी ऑप्सन इसका करेक्ट हो जाएगा मेड जो है यह मेक की जो है थार्ड फॉर्म है बाइदा चिल्डरिन अगला जो कुशन है कुशन हम 11 दे हैड़ नॉट ड़न दियर होंबर्ग यह सेंटेंज जो दिया है एक्टी बोईस का यह दिया है किसमें यह दिया है पास्ट परफेक्ट में तो पास्ट परफेक्ट को किसमें बदलेंगे आप तो इसको बदलेंगे आप पास्ट परफेक्ट कंट्यूनियस में तो पास्ट परफेक्ट कंट्यूनियस की जो बर्व होती है यह होती है है हैड बीन तो हैड बीन लिखेंगे अगर positive होगा तो head bean लिखेंगे तो यहां पर जो sentence है negative है और plus इसकी शुरुआत जो है यह किस से होगी their homework इसमें जो object दिया है their homework है तो their homework से शुरुआत होगी इसकी तीनों option में दिया है और plus आपको जो यहां पर head not लिखा है तो इसको आप बदलना है किसमे head not bean में होगा बाकी यह सारे जो है दोनों तीनों गलत हो जाएंगे यहां पे आप यहां पर done के बाद यहां पर दे लिखा है यहां पर आप by them भी लिख सकते थे लेकिन यहां पर कोई जरूवत नहीं है इसकी अगर आपको नहीं दिया है option में तो by them आगर नहीं आप लिखेंगे sentence म तब भी इसका जो मतलब है सही मतलब इसका पूरा confirm निकल रहा है अगर आप by them लिख भी देंगे तब भी सही है और नहीं लिखेंगे तब भी सही है तो इसका जो है a option correct हो जाएगा अगले जो कुशन है कुशन नमा 12 जो है somebody had already warned him तो यहां पे जो है him इसका जो है object है इसको आप सब्सक्राइब में बनाएंगे तो इसका ही हो जाएगा यह sentence जो दिया है यह past perfect में दिया है इसको जब बदलेंगे आप तो past perfect continuous में तो इसमें head been चलता है तो यह आपको याद रखना है और प्लस यहां पे तो है यहां पे him का जो ही हो जाएगा तो ही किस option में दिया है तीनों option में दिया है plus head जो head bean आपको लिखना है ये भी आपको याद रखना है head bean आपको जरूर लिखना है head bean किस option में दिया है head already been warning तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि यहां पे बर्व की ing form आ रही है head been already born head already been warned तो इसमें जो correct हो जाएगा ये हो जाएगा option इसका c correct हो जाएगा क्योंकि आपको head bean जो है यहां पे already दिया है तो already के बाद जो है बर्वाई है तो इसलिए यहां पे he had already been warned हो जाएगा यहां पे by somebody नहीं लिख सकते हैं आप by somebody आप लिखेंगे तब भी वही इसका मतलम निकलेगा अगर आप नहीं लिखेंगे तब भी सही हो जाएगा तो इसका जो है c option correct हो जाएगा आपको जो already है यह आपको head plus bean के बीच में लगाना है तो यह आपको याद रखना है अगला जो question है question मा 13 the postman will deliver the letters तो इसमें आपको याद रखना है यह sentence जो दिया है यह दिया है future indefinite में और future indefinite को आपके इसमें बदलेंगे तो future continuous में तो future continuous की जो बर्व होती है यह क्या होती है तो यह होती है will be और shall be अगर आपको active voice में will दिया है तो आपको will be लिखना है paci boys में अगर active boys में sell दिया है तो आपको paci boys में shell भी लिखना है यहाँ पे जो correct इसका answer हो जाएगा यह सारे option गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें will have दिया है इसमें will have been दिया है और इसमें last में cable will be दिया है तो इसका जो है c option correct हो जाएगा आपको याद रखना है अगर active voice में will दिया है तो आपको passive voice में भी will लिखना है अगर यहाँ पे shell दिया होता तो आपको shell लिखना था तो यहाँ पे जो है इसका c option correct हो जाएगा अगले जो question है question 14 pupil will remember mother teresa तो इसमें आपको याद रखना है इसमें जो object दिया है mother teresa तो mother teresa से इसकी शुरुवात होगी तो mother teresa यहाँ पे will दिया है तो will be remembered इसका correct हो जाएगा तो यहाँ पे जो है इसका a option correct हो जाएगा और why the pupil आप लेख सकते हैं लेकिन यहाँ पे कोई जरुवत नहीं है क्योंकि sentence का already जो है मतलब निकल रहा है तो यहाँ पे जो है इसका a option correct हो जाएगा और यहाँ पे जो है remembered होना चाहिए था ना कि remember यहाँ पे जो है यह दोनों तो गलत ही हो जाएगे यह जो active voice का sentence जो दिया है यह दिया है future perfect में तो future perfect को किसमें बदलते हैं तो future perfect continuous में तो future perfect continuous की जो बर्व होती है will have been और shall have been तो will have been और shall have been आपको check करना है और इसकी सुरुआत जो है the terrorist से होगी क्योंकि यह object है active voice का तो जब पैसी voice में बदलेंगे तो इसको हम subject बनाएंगे तो यह हमारा option गलत हो जाएगा तो यहाँ पर data resist जो है दो option में check करना है तो bill have been केवल एक option में दिया है तो इसका जो है यह option गलत हो जाएगा इसका जो है केवल बी option इसका correct हो जाएगा अगले जो question है question number 16 I must help the poor यह sentence जो है यहाँ पर जो दिया है must यह है model auxiliary verb तो यहाँ पर इसको जब बदलेंगे तो must be में इसको आप बदल देंगे लेकिन यहाँ पर इसकी सुरुआत जो है the poor से होगी the poor इसमें जो है object है तो इसको जब आप subject बनाएंगे the poor must be helped by me यहाँ पर किस option दिया है तो the poor must be helped by me तो यहाँ आपको हमेशा याद रखना है must जैसे दिया है must दिया है can दिया है could दिया है तो आपको could be और can be में आपको बदल नहीं है तो यहाँ पर जो है इसका c option correct हो जाएगा यहाँ पर जो must दिया है यह model auxiliary verb है तो यहाँ पे इसको आप बदलेंगे जो है must be में और plus verb की हमें साथ third form आपको लगानी है अगला जो question है question number 17 जो है he can speak English तो he can speak English तो यहाँ पे जो है English इसका object है तो यहाँ पे जो है इसको subject जब आप बनाएंगे तो यह तो हमारा गलत हो गया है और यह भी हमारा गलत हो गया है तो हमें बस check करना है B option और C option तो यहाँ पे जो can दिया है तो इसको can be में आप बदलेंगे ना कि can being में तो इसका जो है cable be option इसका correct हो जाएगा English can be spoken by me him तो इसका जो है be option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 18 nobody could kill that criminal तो यहाँ पर जो है nobody से इसकी शुरुवात हो रही है मतलब sentence negative है तो आपको जो है बर्व है वो भी आपको negative लगानी है तो यहाँ पर the criminal से इसकी शुरुवात होगी तो the criminal यहाँ पर negative sentence होना चाहिए तो हमारा जो है दो option तो हमारे यह गलत होगा क्योंकि यहाँ पर not नहीं आया है तो यहाँ पर जो right option जो हो जाएगा यह c option हो जाएगा the criminal could not be killed तो यहाँ पर आपको could को हमने किसमें बदलने को could be में तो यहाँ पर must को हमने किसमें बदला था और by nobody आप नहीं लिखेंगे तो यहाँ पर sentence में हमें नोट लगा दिया है तो यहाँ पर जो है इसका c option correct हो जाएगा अगला जो question कुछ नमा 19 जो है everyone will do this homework तो यहाँ पर this homework से इसकी शुरुआत होगी this homework किस option में दिया है तो this homework तीनों option में दिया है प्लस बिल को आप किस में बदलेंगे तो बिल भी में तो विल वी किस option में दिया है तो इसका जो है यह option गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें wing दिया है और प्लस जो है everyone भी आना चाहिए तो यहाँ पर जो है cable इसका जो है a option correct हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया है अगर यहाँ पर somebody भी लिखा होता अगर आपको by somebody दिया है तो आप सही कर सकते हैं अगर नहीं दिया है तो आप उसको सही कर सकते हैं तो इसका जो है a option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 20 we must have respected our elders तो यहाँ पर जो है must have दिया है तो must have को आप किसमें बदलेंगे must have must have plus bean में तो must have bean किसमें दिया है तो must have bean केवल एक option में दिया है जो की b है तो our elders must have been respected यहाँ पर अगर आप by us आपको लिखा मिल जाता था अगर तो आप उसको भी सही कर सकते हैं अगर नहीं दिया है तब भी आप इसको सही कर सकते हैं तो इसका जो है be option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 21 जो दिया है he will have solved the sums तो यहाँ पर जो है the sums से इसकी सुरुवात होगी plus will have been होना चाहिए तो will have been किस option में दिया है तो केवल will have been जो है इसमें भी दिया है और इसमें भी दिया है तो यहाँ पे by him भी लिखा है तो यहाँ पे by him नहीं लिखा है तो आप प्राथमिता जो है by him बाले को देंगे अगर यहाँ पे नहीं होता यह by him तो आप इसको सही कर सकते हैं लेकिन यहाँ पे by him दिया है तो इसको आप सही करना ही पड़ेगा तो इसका जो है c option correct हो जाएग अगला जो कुश्चन है कुश्चनमा 22 जो है we ought to have loved our neighbors यहां पर जो है यहां पर ought to have दिया है तो इसका जो बदलेगा जब ought to have been में तो ought to have been किसमें दिया है ought to have been तो इसमें cable a option में दिया है तो are neighbors or to have been loved तो इसका जो है cable a option correct हो जाएगा अगला जो कुश्चन है कुश्चनमा 23 आयम तू राइट आबोक तो इसमें आपको याद रखना है आई के साथ यहां एम आया है तो यहां पर अगर आबोक के साथ आप लिखेंगे तो यहां पर इस लिखेंगे तो इसके साथ इस आएगा प्लस यहां पर टू दिया था यहां पर टू लिखेंगे और प्लस पैसी बोईस में जब आप बदलेंगे तो इसको आप प्लस बी एड कर देंगे अगर यहां पर कोई बुक्स होता जैसे दबुक्स होता तो यहां पर आप आर तू वी लिखते लेकिन यहां पर द question is question number 24 जो है there is no money to buy तो इसमें आपको याद रखना है there is no money जैसे लिखा है तो आपको केबल कुछ change नहीं करना है there is no money तो बैसे के बैसे लिखना है plus 2B और plus बर्ब की third form आपको लिख देना है तो यहाँ पर किस option में दिया है तो there is no money to be buying दिया है यह तो मेरा गलत हो जाएगा तो यहाँ पर बर्ब की अमें से आपको third form लिखनी है तो यहाँ पर third form दिया है और plus B भी दिया है तो इसका जो है label B option correct हो जाएगा अगला जो question है question 25 जो है switch on the light तो यहाँ पर switch on the light दिया है तो मतलब यहाँ पर order दिया जा रहा है जब active voice की sentence में आपको order या command मतलब आदेश या आग्या का बहाओ हो तो इसको imperative sentence कहते है और imperative sentence में आपकी सुरुवात जो है let से होती है let और plus जो है subject plus B और plus जो भी बर्ब की third form हमें सा आती है तो इसमें जो है cable इसका जो है c option correct हो जाएगा let the light be switched on तो यहाँ पर आपको बर्ब की हमें सा थार्ट form लगानी है तो यहाँ पर switch का third form जो है यह third form जो है switched हो जाएगा और plus इसके साथ जो है on fix है इसलिए switched on आया है और plus let the subject जो है the light और be switched on तो इसका जो है c option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 26 जो है inform the police of the crime तो यहाँ पे जो है आग्या का बोध हो रहा है मतलब command का बोध हो रहा है तो यह imperative sentence है इसलिए यहाँ पे जो है let's इसकी सुरुवात होगी तो इसका जो correct option जो हो जाएगा यह option B हो जाएगा let the police be informed of the crime तो इसका जो है B option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 27 जो है help the helpless तो यहाँ पे जो है जब imperative sentence में advise की बात हो मतलब सला की बात हो तो यहाँ पे जो है help the helpless यहाँ पे सला की बात हो रही है तो आपको हमेशा जो है जब पैसी बोई साब बदलेंगे तो आप subject plus should be और प्लस जो भी आपकी बर्व होगी उसको third form में आपको लिख देना है तो यहाँ पे जो है imperative sentence में जो है सला की बात हो रही है मतलब advise की बात हो रही है जब आपको order और command की बात हो imperative sentence में तो आपको जो है let से सुरुआत कर नहीं है और जब आपको advise की बात की जाए मतलब सला की बात की जाए तो आपको हमेशा should be लगाना है तो इसमें जो correct हो जाए है अगर यहां पे order या command की बात होती तो आपको जो है let से sentence की शुरुवात करनी थी तो यहां पे जो है इसका option correct हो जाएगा अगला जो question है question मा 28 जो है don't insult the poor यहां पे जो है don't insult the poor तो यहां पे भी advice मतलब imperative sentence में advice मतलब मतलब सला का बोध हो रहा है तो यहां पे जो है यह भी इसकी शुरुवात होगी should से तो यहां पे जो है इसका correct जो है option B में दिया है the poor should not be insulted तो option जो इसका be correct हो जाएगा अगला जो question है question मा 29 जो है please give me a book तो यहां पे जो है imperative sentence में जब आपको please या kindly आपको मिल जाता है तो आपको sentence की शुरुवात जो है you are requested से शुरुवात करनी है क्योंकि उसमें request मतलब उसमें जो है आपको request की किसी को आप निवेदन कर रहे हैं तो यहां पे please आया है यहां पे currently आया है तो आपको sentence की शुरुवात जो है you are requested से करनी है यहाँ पे जो है इसका correct जो है you are requested to give me a book तो यहाँ पे आपको cable जो है जो sentence आपको जैसा मिल जाता है please को आप हटा देंगे और give me a book तो यहाँ पे to के बाद give me a book तो पूरा आपको बैसे के बैसे ही लिख देना है तो यह चीज़ आपको याद रखनी है तो यहाँ पे जो दिया है kindly post this letter तो यहाँ पे kindly को आप हटा देंगे और केवल आपको you are requested to लिख देना है और बाकी हमारा sentence correct हो जाएगा तो इसका correct answer जो हो जाएगा option C हो जाएगा you are requested to post this letter ना कि posted नहीं होगा क्योंकि आपको जो है kindly और जो है please हटा देना है और केवल आपको जो है बैसे के बैसे पूरा लिख देना है जब आपको imperative sentence में please या kindly आपको देखने को मिलता है तो आपको केवल you are requested to की sentence की सुरुआत करनी है और प्लस जैसे active voice में दिया है बैसे आपको passive voice में लिख देना है thank you friends आप लोगों ने 30 में से कितना स्कूर किया है comment box में जरूर बताएं friends अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like and से जरूर किया करें अगर चैनल पे पहले आप विजिट कियें चैनल जरूर सब्सक्राब करें मिलते हैं न्यूव वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मात्राम